हाई फ्रेंड्स देखिए मैं क्लेपोट का जो स्टॉक अभी आवेलेबल है उसका वीडियो डाल रही हूँ यह कॉलकता क्लेपोट का थीन वाला स्टॉक है जो हाप बेख्ट में हैं क्यूंकि क्लेपोट का अगर स्टॉक नहीं दिखाएंगे तो क्या होता है हमारा तो देख लीजिए हमारे स्टॉक में अभी कैसा अवेलेबल है वही आपको मिलेगा इसलिए मैं क्लेपोट का पूरा वीडियो डालने की कोशिश कर रही हूं क्या-क्या स्टॉक अवेलेबल है जैसे अभी यह देखिए यह कच्छे मिट्टी का ग्लास कच्छे मिट्टी मे अrebbe हमारे पास यह आपको अपको और यह देखिए क्लेपोट का हाफ बैक और समोटी भी इसमें अविलैबल है स्मोकी बहुत साफ्ट होता है इसलिए बहुतों को पसंद नहीं आता है कि यह कच्छे मिट्टी जैसा लेकिन यह भट्ती में डाला हुआ समोकी है ऐसे नहीं कि इसको हमने कच्चे मिट्टी से बतलब यह पाने में डालते ही बिगल जाएगा ऐसा कुछ नहीं है आप लोग देख लीजिए यहां पर है स्मोकी का स्टॉक और यह हाप बेक साइट से स्मोकी है थोड़ा यह देखिए यह कितना सॉप्ट होता है हमारा क्लेपॉट और इसका जो बेस पार्ट होता है देखिए मैंने इसको तोड़ा लेकिन इसका जो बेस पार्ट होता है वो कभी नहीं तूटता है क्योंकि वो मोटा होता है इसलिए तो यह हाप बेक का स्टॉक है देखिए हाप बेक में स्टॉक हमारे पा अच्छा अरदी और इसमें ज्यादा मिट्टी होता है मतलब यह बहुत ज्यादा मिट्टी है इसमें इसको मोटा करके बनाया गया है और यह देखिए पतला वाला स्ट् guideline में जो कि ढई है प्लोगी देख लीजी जे यह पतला वाला यह मुटा वाला के पतले वाले में आपको श्मुकी भी मिलेगा और फुल ऐसे हाप बेट भी मिलेगा ठीक है देख लीजिए मैं पतले वालेप्ड का स्टॉक दिखाती है हूँ यह देखिये और इसमें थोड़ा स्मोकी मिक्स होता है ऐसा ये भी बहुत अच्छा स्टॉक है हमारा देख लीजिए और अभी हमारे स्टॉक में जो चीज सकते अच्छा एविलेबल है वो है ये लंबे गले वाले पॉट ये लंबे गले वाले पॉट ये बहुत अच्छे स्टॉक में आपको अछे से दिखा देती हूँ यह पर दिया का श्रोक है नीचे रखा हुआ इसMore निकाल यह देखिए यह दीआ हाप looks है मतलब कोई स्पुख लिए यह इसा भी है यह का स्टॉक है हम दिखाएंगे आपको और भी स्टॉक है Kolkata Clay Pot का थी टाइप स्टॉक है हमारे पास हाप बेंट, नौन बेंट एंड स्प्रॉक हाड क्रंची में भी स्टॉक है मैं आपको दिखाते हूं और यह देखिए कोलकाता क्लेपॉट का यह है क्रंची वाला स्टॉक मतलब यह हार्ड एंड क्रंची स्टॉक है इसके साउंड से आपको पता चलेगा यह क्रंची में स्टॉक है और यह है ग्रेव वर्वर नॉन बेक्ट बार यह भी हमारे पास एवे लेवन है नॉन बेक्ट बार है यह इसमे सब्सक्राइब कोई स्मोकिनिस नहीं है और देखिए इस तरह के सॉसर भी है हाप बेक्ट में तिक है मैं इसका स्टाउग भी दिखाती हूँ यहाँ पे है तो हम बेक्ट है स्मोकि है सॉसर सभी कराब हेवाल रह देखिए हमारे हाथ से टूट गया है हाप बेट और देखिए यह है हाप बेक्ट यह है स्मोकी तो यह कभी स्टाक अभी हमारे पास अबिलेबल है और हुपते पॉट में जो है मैं दिखाती हूं देखिए यह है फुल स्मोकी में, मिनी सॉसर। और मिनी सॉसर हाप बेक्ट में भी है आप लेटर हैं, देख लीजिए, यह सभी स्टॉक अगे यह स्टॉक देखके हैं आप लोग औरर कीजी, तो स्टॉक हमारे पास जोग होगा, वह ही हम देंगे, और यह है ग्रे भाबर का स्मोकी वाला बा यह बार भी एविलेबल है अगल देखिए ये बार एविलेबल है और हमारा नया कले पॉट का स्टॉक कल फिर से आ रहा है दूसरा स्टॉक देखिए यह है विक साइज सॉसर स्मोकी में तो ये सब इस टॉक अभी हमारे पास एविलेबल है तो कुछ जए नहीं मिलेगा तो आप एक ओँ में मिक्स्ट भी ले सकते हैं यह सब्सक्ताइब अमरा क्ल उप बेक्ट मैं कि माँओ नो में लेसकते लिए तो तो आपा कऊ-पी लosure सकते है आने वाला है बिक साइज दिया ग्लाक सभी तो वह आने से हम उसका वीडियो भी आप लोगों के शर्द शेयर करेंगे कच्छे वाले क्लेपट यह कच्छे बाले क्लेपट जो भी लोग और कर रहा है मैं पहले बता देती हूं यह कभी भी होल पीस में जाएगा नहीं यह पूरा चोटे चोटे पीसेज बन जाएंगे यह देखिए आप बेक्ट पॉट तो फ्रेंस आप लोग हमारा स्टॉक देखके ओडर कीजिए ठीक है और कैश्वर डेलिवरी अभी नहीं है ऑनलाइन है प्रिपेड है तो बाइफ रेंस अटे क्यार बाइफ